Hello friends, welcome to my channel my baby care और मैं हूं आपके साथ अर्चना। जैसा कि आपने वीडियो के थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है कि पाँच महीने के बच्चे जो हैं क्या क्या चीज़ें करने लग जाते हैं। तो देखिए, जो चीज़ मैं आज बताने वाली हूँ, ऐसा हो सकता है कि आपका बच्चा जो है पाँच महीने से पहले ही करना शुरू कर दिया हो, या फिर ये भी हो सकता है कि कुछ बच्चे जो हैं एक महीने बाद, यानी पाँच महीने कंप्लीट करने के भी एक महीने बाद तक वो चीज़ें करना शुरू करते हैं। तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि हर बच्चा अलग होता है। तो कोई बच्चा कुछ चीज़ें जल्दी करना सीख जाता है और कुछ बच्चे थोड़ा लेट से सीखते हैं। पर हाँ, इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो अगर आपका बच्चा पाँच महीने में नहीं कर रहा है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर के पास जाना है और इसमें आपको बिल्कुल भी देरी नहीं करनी चाहिए। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है कंट्रोल। तो देखिए, पाँच महीने के बच्चे का जो कंट्रोल है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल, जैसे आप बच्चे को मान लीजिए टमी टाइम देते हैं, यानी कि बच्चे को जब आप पेट के बल लिटाते हैं तो आपने खुद देखा होगा कि बच्चे के नेक का कंट्रोल यानी गर्दन का कंट्रोल तो अच्छा हो ही रहा है, वो अपनी गर्दन को ऊपर करना सीख रहा है अच्छे से। साथ ही साथ जब बच्चे को पेट के बल आप लिटाते हैं तो अपने हाथों को धक्का देकर वो ऊपर उठने की कोशिश जो है करने लग जाते हैं। तो ये भी चीज़ दिखाती है कि बच्चे का जो बॉडी कंट्रोल है वो धीरे धीरे अच्छा हो रहा है। और साथ ही साथ आप ये भी देखोगे कि कोई भी चीज़ मान लीजिए आप बच्चे के सामने इस तरफ लेके जा रहे हैं, लेफ़्ट तरफ या फिर राइट की साइड लेके जा रहे हैं, तो बच्चा जो है उसके साथ साथ अपनी गर्दन को जो है घुमाता है। तो इसका ये एक अच्छा उदाहरण है कि आपका जो बच्चा है पाँच महीने का, उसकी बॉडी में एक अच्छा कंट्रोल अब आना शुरू हो गया है। अगली चीज़ जो आप अपने पाँच महीने के बच्चे में देखेंगे वो ये है कि बच्चे में एक अच्छी स्ट्रेंथ अब आने लग गई है, उसके शरीर में एक अच्छी ताकत अब आने लग गई है। इसके एग्जांपल दूंगी आपको कुछ, जैसे कि मान लीजिए कि पाँच महीने का बच्चा है, उसको आप किसी सपोर्ट या सहारे से आप बिठाने की कोशिश करेंगे तो बच्चा जो है अब थोड़ी देर बैठ पा रहा है। पर आपको ये तभी करना है जब आपके बच्चे का नेक कंट्रोल जो है अच्छा हो रहा हो, तो आप देखोगे सहारे के सहारा देने पर बच्चा थोड़ी देर बैठ सकता है। साथ ही अगर आप मान लीजिए बच्चे को अपने सपोर्ट से थोड़ी देर खड़ा करने की कोशिश करते हैं तो इसमें क्या होगा कि बच्चा अपने पैरों को नीचे की तरफ धकेलने की कोशिश करेगा, यानी कि उसके पैर में भी धीरे धीरे स्ट्रेंथ अच्छी हो रही है और वो अपने आप को ऊपर उछालने की कोशिश करता है। तो ये भी एक चीज़ है जो आप बच्चे को देखोगे इसमें और इसमें बच्चे की स्ट्रेंथ भी आएगी। साथ ही अगर आप मान लीजिए आपका बच्चा जो है दूध पी रहा है बॉटल से, तो आप देखोगे कि बच्चा खुद से अपनी दूध की बॉटल पकड़ कर दूध पीना उसने स्टार्ट कर दिया है। तो ये सारी चीज़ें मिलाकर ये दिखाती हैं कि आपका जो पाँच महीने का बच्चा है उसमें पहले के मुकाबले जो है अब उसकी स्ट्रेंथ या उसकी जो ताकत है वो थोड़ी ज़्यादा हो रही है। अगली चीज़ जो आप अपने बच्चे में देखेंगे कि पाँच महीने की उम्र में जो है बच्चा चीज़ें ढूंढने की तरफ जो है उसका सेंस जो है वो बढ़ने लगेगा। जैसे कि मान लीजिए आप अपने मुंह को चुन्नी से छुपा लेती हैं आप या घर में कोई भी, तो वो हाथ हटाकर, चुन्नी हटाकर या कोई भी कपड़ा आपने लगा लिया उसको हटाकर जो है आपको ढूंढने की कोशिश करेगा, या फिर आपने कोई टॉय या कोई खिलौना जो है उसके सामने छुपा दिया है कहीं पे, तो वो उसका ध्यान उस चीज़ पे रहेगा कि वो चीज़ वहाँ छुपाई गई है। तो इसमें वो ध्यान देना शुरू करेगा कि कौन सी चीज़ उसके आसपास हो रही है, उसको नोटिस करना जो है वो इस उम्र में शुरू कर देता है।
अगली चीज़ जो आप अपने बच्चे में देखेंगे कि बच्चा जो है पाँच महीने के होने पर पलटी मारना सीख जाता है, दोनों तरफ, दाईं और बाईं दोनों तरफ जो है पलटी मारना सीख जाता है। उसके नेक और गर्दन का कंट्रोल अच्छा हो गया है, साथ ही साथ उसकी बॉडी में स्ट्रेंथ भी आ रही है। तो इस उम्र में वो बच्चा जो है पलटी मारना शुरू कर देगा। तो एक चीज़ जो आपको इसमें ध्यान रखनी है कि आपको बच्चे को बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ना है। कई बार ऐसा होता है कि बेड पे हम बच्चे को अकेले छोड़ के चले जाते हैं, पर वो एकदम से चीज़ें सीखता है और कभी-कभी बच्चे बेड से नीचे भी गिर सकते हैं। तो इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखें और अपने बेड के आसपास जो है तकिए वगैरह भारी लगा के जाएँ ताकि बच्चा नीचे ना गिरे। अगली चीज़ आप देखेंगे कि आपके पाँच महीने के बच्चे की जो आईसाइट है, जो दृष्टि है, वो अच्छी होने लग गई है काफ़ी पहले से, और उसके जो कलर में वो अंतर करना जो है अब शुरू कर देगा। इसका एग्जाम्पल ये हो सकता है कि आप अपने बच्चे के सामने बहुत सारे अगर कलरफुल चीज़ें रख रहे हैं, कुछ टॉयज़ रख रहे हैं, तो बच्चा जो है उन्हें देखकर जो है खुश होता है। साथ ही ये भी हो सकता है कि बच्चे का कोई फेवरेट कलर बन गया हो, चाहे वो पिंक हो, रेड हो या येलो हो। तो ये चीज़ें अगर आप देखेंगे कि आपका जो पाँच महीने का बच्चा है वो यही सब चीज़ें जो है अब करना शुरू कर रहा है। अगली चीज़ जो आप देखेंगे कि आपका बच्चा जो है इस एज में हर चीज़ें छूने की कोशिश करेगा, जो भी उसको सामने चीज़ दिख रही है उसको छुएगा और उसको जो है मुंह में देने की कोशिश जो है बिल्कुल वो करेगा ही करेगा। तो ये भी उसके development का ही पार्ट है। तो आपको इसमें एक चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये है कि उसके आसपास तो आपको साफ़ सफाई रखना है, ऐसी कोई चीज़ें नहीं रखनी है जो गंदी हो या फिर कोई ऐसी चीज़ें नहीं रखनी जो नुकीली हो या टूटने वाली हो जिससे कि बच्चे को चोट लग जाए। तो इसका आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस एज में बच्चे का हर चीज़ मुँह में देना जो है वो इसके development का ही पार्ट है। एक और चीज़ जो आप अपने बच्चे में इस एज में देखेंगे कि आप अगर बच्चे का नाम पुकार रहे हैं तो अपना नाम वो जो है पहचानना शुरू कर देता है। अगर आप उसे उस, उसके नाम से पुकारेंगे तो वो उस तरफ देखना शुरू कर देगा, चाहे आप रूम के बाहर भी हों और आप नाम पुकार रहे हैं तो वो जो है अपनी आवाज़ उसको पहचानने की कोशिश करेगा कि मुझे जो है पुकारा गया है। तो ये भी एक चीज़ है जो पाँच महीने का बच्चा जो है इस पर रिएक्शन देना शुरू कर देता है। और अगर वो रिएक्शन नहीं भी दे रहा है तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में वो थोड़े दिन में वो रिएक्शन देना जो है शुरू कर देगा। एक और चीज़ जो आप अपने बच्चे में देखेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ है कि अगर आप अपने बच्चे को जो है शीशे के सामने, मिरर के सामने लेके जाएंगे तो आप देखोगे कि बच्चे को जो है काफ़ी अच्छा लगता है देख के, क्योंकि उसे समझ में नहीं आता पहली बात तो कि एक और बच्चा जो है कैसे आ गया है, तो वो काफ़ी खुश होता है इस चीज़ को। तो ये भी आप अपने बच्चे के साथ ट्राई करके देख सकते हैं। इस एज में बच्चा जो है भावनाओं या इमोशंस को समझना भी थोड़ा-थोड़ा शुरू कर देता है। इसके एग्जांपल ये है, जैसे कि मान लीजिए आप अपने बच्चे को थोड़ा प्यार से बात कर रहे हैं तो वो आपको देख के जो है खुश होने लग जाएगा, या फिर आप बच्चे से तेज़ आवाज़ में आपने बात की, आपने बोला कि नो या नहीं, तो उसको समझ में आ जाएगा कि ये चीज़ मुझे नहीं करने के लिए बोला जा रहा है, तो एक मिनट के लिए वो रुक जाएगा। हाँ, उसे इतना नहीं पता क्योंकि वो इतना बड़ा नहीं है कि वो चीज़ एकदम करना छोड़ दे, पर वो एक बार के लिए सहम ज़रूर जाएगा क्योंकि उसे पता है कि वो चीज़ नहीं करनी है। या फिर अगर आप दुखी हैं तो हो सकता है कि वो अपना मतलब भाव, अपनी जो फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, जो वो बच्चे जो हैं अब धीरे-धीरे जो है वो व्यक्त करना यानी कि वो एक्सप्रेस करना जो है वो इस एज में सीख रहे हैं।
इस एज में बच्चा जो है नई नई चीज़ें देखकर और नए नए लोगों को देखकर भी जो है खुश होता है, वो क्यूरियस होता है। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में कोई एक नया मेहमान आया है, आप लोगों से अलग कोई व्यक्ति आया है, तो वो जो है उनको देखकर जो है एक तरफ उनको ही देखता रहेगा क्योंकि उनको लगेगा कि कोई नई चीज़ है। साथ ही साथ मान लीजिए आप कोई नया टॉय उसको देते हैं या मान लीजिए उसने टीवी में कुछ नया देखा है कार्टून करेक्टर, तो आप देखोगे वो उसी चीज़ को जो है लगातार देखते रहते हैं क्योंकि उनके लिए चीज़ नई है और वो धीरे धीरे जो है इस चीज़ को समझ रहे हैं। तो इस टाइम पे जो उनकी क्यूरियोसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा होती है हर चीज़ को लेकर। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बोला था कि आ, मैं आपको वीडियो में ऐसी भी कुछ चीज़ें बताऊंगी कि अगर वो आपका बच्चा जो है 5 महीने की उम्र तक नहीं कर रहा है और जो चीज़ उसको करनी चाहिए थी, तो आपको जो है doctor के pass jana chahiye और इसमें आपको बिल्कुल भी डिले या बिल्कुल भी देरी जो है नहीं करनी चाहिए। तो अब उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ है आवाज़ की तरफ रिएक्शन ना देना। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आप उस बच्चे को अपने उसके नाम से पुकार रहे हो या उसके आसपास जो है आवाज़ कर रहे हो, ताली बजा रहे हो या कोई भी खिलौना बजा कर उसे आवाज़ कर रहे हो, पर वो बच्चा बिल्कुल भी रिएक्शन नहीं दे रहा है और एक ही तरफ देखे जा रहा है, तो ये भी जो है एक चीज़ है जो कि अच्छा साइन नहीं है और इसमें जो है आपको अपने doctor के pass jana chahiye. अगली चीज़ है कि चीज़ों पर उसकी पकड़, यानी कि बच्चा जो है इस एज में चीज़ों को पकड़ना चीज़ अच्छे से सीख जाता है, पर आपको लग रहा है कि वो कोई भी आप खिलौना या आप अपनी उंगली भी बच्चे को दे रहे हो तो वो उस पर अच्छी उसकी पकड़ नहीं है, बहुत हल्के से पकड़ता है और छोड़ देता है। तो इसमें आपको क्या करना है, आप 10-15 दिन और देकर देखिए, क्या पता उसकी पकड़ अच्छी हो जाए। पर आपको लग रहा है कि काफ़ी दिन हो गए हैं, 10-15 दिन बीत चुके हैं, उसके बाद भी बच्चे की जो चीज़ों को पकड़ने की क्षमता है, जो उसकी कैपेसिटी है वो उतनी नहीं है और वो चीज़ों को पकड़ के एकदम से छोड़ देता है, उसको टाइटली नहीं उस पकड़ पा रहा है, तो इस केस में भी आपको doctor के pass jana chahiye. इसके अलावा अगर आप ये देख रहे हैं कि आपका बच्चा जो है किसी भी तरह की आवाज़ मुँह से नहीं निकालता है, आवाज़ का मतलब ये नहीं कि वो कोई वर्ड बोले, अगर कोई भी आ बा कुछ भी जो साउंड आप बच्चे के मुंह से सुनते हैं वो नहीं बच्चा निकाल रहा है, तो इस केस में भी आपको doctor के pass jana chahiye. इस टाइम तक बच्चे का जो नेक कंट्रोल यानी गर्दन का जो कंट्रोल है काफ़ी हद तक अच्छा हो जाता है, पर अगर आपको लग रहा है कि आपका बच्चा बिल्कुल भी नेक कंट्रोल नहीं कर पा रहा है तो इस केस में भी आपको doctor के pass jana chahiye. एक और लास्ट पॉइंट जो है जिसमें आपको ध्यान रखना है कि मान लीजिए, देखिए हर बच्चा जो अपने पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा क्लोज़ होता है, उनकी तरफ अफेक्शन शो करता है, प्यार शो करता है, पर अगर आपको लग रहा है कि आपका जो बच्चा है उसको अपने पेरेंट्स को लेके कोई अफेक्शन नहीं है, मतलब कि वो अपने पेरेंट्स के साथ भी ऐसे ही रहता है जैसे कि वो किसी अनजान व्यक्ति के साथ रहता है, तो इसमें भी आपको जो है एक बार doctor को दिखाना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ अच्छे से घुले मिले होते हैं और उनके लिए एक अच्छा एक इमोशनल फैक्टर उनके पास होता है, पर अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो आपको अपने doctor को दिखाना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि एक पाँच महीने का बच्चा जो है क्या क्या चीज़ें करना सीख जाता है और साथ ही अगर आपका पाँच महीने का बच्चा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं कर पा रहा है तो आपको doctor के pass jana chahiye. इन सब के बारे में इस वीडियो में हमने बात की। साथ ही मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर वीडियो बनाई है दो महीने के बच्चे के विकास पर, चार महीने के बच्चे के विकास पर, आठ महीने के बच्चे के विकास पर। तो काफ़ी videos मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। अगर आप वो भी videos देखना चाहते हैं तो उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर उनको देख सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप कोई वीडियो रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं इस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बोल सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी उन पर भी वीडियो बनाऊं। तो फ्रेंड्स, यही था मेरा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.